हलो फ्रेंग्स वेलकम तो वर नेक्स वीडियो आज का हमारा जो टॉपिक है वो है ओडिटर इस अ वोच टॉपिक अच्छे से क्लियर होएगा एक बार अच्छे से इसको सुनिएगा और थोड़ा सा कंसंट्रेशन करिएगा ज्यादा की जुरूरत नहीं है बहुत इजी टॉ जब कोई भी परसन अपने बिजनस को स्टार्ट करता है तो उसको उसकी ट्रांजेक्शन को रिकोर्ड करने के लिए विच इज रिलेटी टू कैश या बैंकराइज में होती है बिजनस ठीक है जी एड दी टाइम ओफ मेकिंग दी अकाउंटेंसी दैन ओडिटिंग इस अप करना पड़ता है कि व हमारे अकाउंट्स को चेक करें इसमें अपना पुराना मेन भी लिख सकते हो इस्से पहले वीडियो में मैं आपको समझाया है own reality अगर आपको यह तफ लग है तो आप वह भी कर सकते हो is it is the responsibility to find the true and fair value of the business किसकी responsibility होती है यह auditor की it is the responsibility to find true and fair ठीक है जी fair value of the business यह auditor की responsibility है इसमें एक case study थी Kingston cotton mainland company Kingston cotton mainland company यह आपको समझ आ जाएगी बट इसके पहले आपको कुछ पढ़ना वड़ेगा पहले यह पढ़ लेते हैं देखते हैं समझ आपको आता है नहीं आएगा फिर मैं आपको एक अच्छे वेसे समझाऊंगी and auditor is not bound to be detective and to work with their suspicious auditor मतलब bound नहीं है कि उसने वही काम करना है ठीक है and to work their suspicious that there is something wrong अगर उसे कुछ suspicious यह कुछ गलत लगता है इस लिए मैं बोल नहीं हो आपको इससे थू क्लियर नहीं होगा सो पहले हम इसको करते हैं आपको बहुत जिस प्रेन होने वाले वाला ओडिटर इस वोच डॉग नॉट ब्लड हाउंड इट मीज आज डूग डूग आपको पता है डूग ओल्वेस थिंक अबाउड दी ओनर डूग का क्या काम होता है डूग वफदार होता है वह अपने ओनर के बारे में सबसे पहले सोचता है ठी Hang Seo डौग और सिंक अबाउड इस इस सेम वे ओडिटर ओवलवेस थिंक अबाउड डूड सी पंपनी हमेशन अपनी कंपनी के बारे में ही सोचता है इसलिए बोला गया है प्सक्रिटिंग शोलग नूत बलड हां वे वह तक हैसे वफादार बन सकते हो आप सिकुते हैं यहा बिजनेस और त्रांजेक्शन को देखना और सभी टू ट्रांजेक्शन को करना चीक है सभी को सेट करना इस तास्क इसके लिए बहुत दिफिकल्ट होता है वो उसको छुपाने की पूरी पूरी कोशिश करेंगे और उसको गलत इंफो प्रवाइड भी करेंगे और यह लिख रहा है उस फ्रोड को फाइंड आउट करना कई बार फ्रोड कोन कर रहा होता है कंपनी के इंप्लोई या कंपनी की मैनेजमेंट तो ऐसे फ्रोड को फाइंड आट करना थोड़ा सा डिफिकल्ट और हो जाता है क्योंकि कंपनी के अंदर का परसन कर रहा है तो उसको सभी प्रोस और कॉंस पता होएंगे ड्वांटेज डिसद्वांटेज तो उसने सभी कि सामने वोला फ्रोड कर रहे है कि उसको दिख रहे है यह बंदा गलत कर रहा हुआ है कि अगर यह पता भी रही है और को ऐसा कोई रही नहीं है उसको कोई यह उसको सिर्फाइंड आउट करने है प्रोड मिल जाता है देन्वाइड से दिस्कुस करेगा देखो duty of the auditor is not harm to the other person वो दूसरे परसन बाद मेंस जिसकी मिस्टेक है इसकी यह ड्यूटी बलकुल नहीं है कि वो उसको हाम करे ठीक है अगर उसको कोई कल्प्रेट मिल भी जाता है तो वो उसको हाम नहीं कर सकता है जस्ट उसको मिल गया वो आगे देखते हैं he is always sincere उसको एक sincere person systematic honest truthful and tactful उसको एक मतलब बहुत सकते हैं रिस्पेक्टफुल परसन बन होता है एक ओडिटर वो ऐसे कुछ भी कर नहीं सकता है उसको यह राइट भी नहीं होता ठीक है जाती है जिसके बारे में उसने सोच भी नहीं रखा the remedial action has to come from the owner of the entity then फटा फटा फट उसी समय उसी situation में action कौन लेगा remedial action has to come from the owner of the entity company के ओनर के through action लिया जाएगा वो नहीं ले सकता action उसके पास राइट नहीं है he has to discharge his responsibility by informing about the irregularity found in the audit जब उसने ओरिटिंग की उसको जो irregularity find हुई वो उसने उसके owner को बता दी उसके बाद वो अपनी responsibility से discharge हो गया उसके बाद उसका कुछ लेना देना नहीं है owner जाने उसका employer management जिसकी गलती है वो जाने उसने just उसको find करना है irregularity को और उसको inform करना है owner को उसके बारे में कि यह irregularity हुई है और इस बन देने की है दैन उसके बाद वो responsibility से अपनी discharge हो गया उसको कुछ लेना देना नहीं है ठीक है जी अब यह तो हो गया note of blood अब देखें इसी को example को यह जो हमने case study देख रहे थे और इसको डिटेक्ट करके मतलब उसने उसको punish वगएरा करना है and to work with their suspicious जब भी उसको लगे किस चीज में गढ़बढ है suspicious लगे तो then there is something wrong तो वह उसको check कर सकता है because he is a watchdog watchdog मतलब वफदार है अपने मालिक का तो वह कर सकता है find out अगर उसे कहीं भी कुछ शक लग रहा है कि यहां पर गलत हो रहा है तो उसको find out कर सकता है he is justified in believing trust servant of the company and his entitled to revive upon their representation provide he takes reasonable care वह justify करता है अगर उसको कुछ भी wrong लगता है तो वह उसकी पूरी चानबीन करता है ठीक है जैसे मतलब बोल सकते हो आप वफदार लोग करते हैं ठीक है अपने try करता है कि company को अपना 100% दे अगर उसमें से कुछ mistake उसको मिलती भी है तो जो भी है चाहिए सही उसने guess किया या गलत किया वह उसकी entitled to rely upon the representation provide करता है he takes reasonable care पूरी इमानदारी के साथ reasonable care के साथ इस information को provide किया जाता है यह case study कुछ है इसके बाद यही वाले जो not a bloodhound है इसके अंडर सब पॉइंट्स है detention of error and fraud fraud and detention को find out करना यह हमने पहले भी किया है objectives में तो आप थोड़ा बहुत mix-up कर सकते हूं तेखते हैं क्या लिख रहत है auditor has to ensure that there is no material misstatement in financial statement arising from the errors and frauds auditor को यह insure करना है कि यहां कोई भी that there is no material misstatement कोई भी misstatement नहीं है financial statement में कोई भी error या fraud की वज़े से कुछ misstatement या misrepresent नहीं हुआ हुआ है financial statement में he has to exercise certain degree of skill and care for detention error and fraud इसके लिए उसने यह उसके पास knowledge कैसे है मतलब उसको कैसे पता चल जाता है देखते हैं कि entry में कुछ गळलत है यहां कुछ fraud हो रहा है उसके वह उसको मतलब कैसे experience पर बेस्ट है उसके इसके पास इतनी है कि वह उसको errors find out हो जाते हैं पता नहीं कैसे ठीक है अधर relevant information and data available जो भी उस entry से related उसको data मिलेगा वो उसको check करेगा personally और उस error को find out करेगा एक है यह हुआ गहां हमारा detention of error and fraud next prevention of error and frauds प्रिवेंशन में क्या है ओडिटर कैन नोट डू एनिफिंग ड्रेक्ली to prevent error and frauds ओडिटर इनके उपर directly कुछ भी नहीं कर सकता अगर उसको errors ग्या preventions कुछ और frauds मिल भी जाती है तो editors ओडिटर इसके उपर खुद action नहीं ले सकता after completing the auditing work the auditor can advise his client by making suggestions जब उसकी audit work complete हो जाती है then auditor जो है वो advise लेता है client से या making suggestions लेता है regarding various way of prevent errors and fraud in future कि future में उसके client से suggestions लेता है कि future में कैसे कैसे fraud होने की मतलत समभावना है if we ask it is for that the suggestions दे रखे changing in accounting system then उसको बता सकते है कि अगर accounting system आपको change करना चाहिए improvement in internal control system में change करना चाहिए ठीक है तो उसको suggestions दे दे देखते हैं अगर वो उन suggestions को implement करता है then in future the chances of errors and fraud can be minimized तो future में fraud होने के chances minimized हो जाते कम हो जाते हैं if his advice is taken and implement जो कब होते हैं जब जो advice लेता है उसको implement भी करता है right spirit से ठीक है जी ऑडिटर शेल फोलो दिफॉलिविंग स्टेंडर्ड ही प्रफॉर्मिंग इस duty उसको जब परफॉर्म करने है तो कुछ यह फॉलिविंग पॉइंट्स हैं इनका उसको ध्यान में रखने हैं यह तो करने ही करने हैं इस एक्जामिन करने हैं जब प्रिंसिपल्स हैं उनको फॉलो किया जा रहा है यह अपनी मर्जी चलाई जा रही है इस फिल्मिन मुद्स हैं यह फ्रौली को ब्रिंस मेनेज्ट हर्फ उसको एक्जामिन करने हैं जब पोलीसी इह एं इनका इंचमेन फिल्स पर विर्ज़िंग मैंने की उनको फॉलो किया जा रहा है अकाउंटिंग की ट्राइक्शें को ताईम यह नहीं इसके बादे इस श हो गया नहीं जी इतने अकाउंट बनते हैं सभी अकाउंट को प्रिपेर किया जाए या नहीं यह कुछ उसको निभानी है पहले ओडिटिंग से पहले यह सारी चीजे उसको चेक करनी है अगर आपको इसमें थोड़ी प्रॉब्लम आई है तो आम एको कमेंट सेक्शिं में बता देना अगर कुछ भी समझ नहीं आया तो डिसकस कर लेंगे हम बाई बाई गाई